हेलो दोस्तों, welcome to Stay Smart. तो दोस्तों, अगर आप YouTube पर how to create a free website लिखकर सर्च करते हो तो आपके सामने ढेर सारे वीडियोस आ जाते हैं दोस्तों। दोस्तों मैं आपको ये कह सकता हूं कि अगर आप उन वीडियोस को देख भी लेते हो तब भी आप अपना एक free website नहीं बना सकते, क्योंकि दोस्तों उन वीडियोस में जो मेथड्स बताए जाते हैं वो काफ़ी पुराने हो चुके हैं। अब वो मेथड्स बिल्कुल भी काम नहीं करते, क्योंकि सभी वीडियोस में एक तरह के मेथड्स ही बताए गए हैं कि यहाँ से होस्टिंग परचेस कर लो और यहाँ पर से आप डोमेन परचेस कर लें। यहाँ पर देखिए फ्री नॉम, जो कि अब बिल्कुल भी काम करता ही नहीं, क्योंकि दोस्तों इन मेथड्स वाले वीडियोस अब बिल्कुल भी काम नहीं करते हैं। और दोस्तों उनमें जो बताया जाता है दोस्तों वो कुछ लिमिटेड टाइम के लिए फ्री होता है। होस्टिंग भी लिमिटेड टाइम के लिए मिलेगी आपको और Domain नेम भी लिमिटेड टाइम के लिए मिलेगा, उसके बाद आपको रिन्यूअल करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोग के लिए लेके आया हूं एक न्यू मेथड, जिसको अगर आप फॉलो कर लेते हो स्टेप बाय स्टेप वर्डप्रेस के ऊपर आप अपना एक professional website बना सकते हो। और दोस्तों Domain नेम और वेब होस्टिंग आपको मिलेगी लाइफ टाइम के लिए दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर टाइम लिमिट कोई भी नहीं होगी, तो आपका जो website बनेगा दोस्तों वो लाइफ टाइम के लिए फ्री रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं और बनाना चाहते हैं अपना एक professional website बिल्कुल फ्री में, तो आप इस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर सकते हो। वीडियो में मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया है, तो आप वीडियो को बिना स्किप करे पूरा एंड तक देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, पहली बार आए हो, तो मेक श्योर कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पर blogging से रिलेटेड काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहता हूँ जिससे आपकी काफ़ी हेल्प होती है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। ओके दोस्तों, तो सबसे पहले हमें वर्डप्रेस पर website बनाने के लिए दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, एक Domain नेम और दूसरा वेब होस्टिंग। तो हमें ये दो चीज़ें परचेस करनी पड़ेंगी। I mean to से परचेस तो करनी पड़ेगी, बट हम फ्री में परचेस करेंगे। तो इसके लिए आपको एक website पर आना होगा, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दी है, या अगर आप यहाँ पर देख सकते हो www.biz.nf, आपको इस वाले website पर आ जाना है दोस्तों। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो हम आ गए हैं इस वाली website पर। तो कुछ इस तरह का इंटरफियरेंस है इस website का। आप यहाँ पर देख सकते हो फ्री वेब होस्टिंग, यहाँ पर आपको फ्री वेब होस्टिंग मिलेगी लाइफ टाइम के लिए। और यहाँ पर आप देख सकते हो Free Domain नेम, तो यहाँ पर आपको फ्री में Domain नेम भी मिलेगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इनके कुछ तीन प्लान है दोस्तों, एक फ्री प्लान है, दो दूसरा पर्सनल प्लान है और तीसरा बिजनेस प्लान है। तो हमें ये फ्री वाला चाहिए। तो उससे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो Free Domain नेम, तो आपको यहाँ पर अपना Domain नेम सेलेक्ट कर लेना है दोस्तों, एंटर कर ले, कर देना है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर से अपना Domain नेम जो है वो रजिस्टर कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने अपना Domain नेम एंटर कर दिया। उसके बाद आपको यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसे ही हम रजिस्टर पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर मेरा जो Domain नेम है वो अवेलेबल है। यहाँ पर बोल रहा है रजिस्टर now, तो हमें अब इसे रजिस्टर कर लेना होगा। यहाँ पर क्लिक कर दीजिए।
तो जैसे ही हम रजिस्टर नाउ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफियरेंस आ जाता है आपके सामने। यहाँ पर आप देख सकते हो click here to choose hosting plans. तो यहाँ पर इनके कुछ तीन प्लान्स है, personal hosting plan, business hosting plan और Free Hosting प्लान। तो हमें फ्री के साथ जाना है तो आपको यहाँ पर फ्री वाले पर टिक कर देना है दोस्तों। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो चूज़ Domain नेम यहाँ पर फिर से आ रहा है तो हमें नहीं चाहिए, ऑप्शनल है तो आप इसे छोड़ सकते हो। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो अकाउंट इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पर से आपको अपना अकाउंट बना लेना है दोस्तों। यहाँ पर आपको अपनी सारी डिटेल्स फिल कर देनी है दोस्तों। यहाँ पर फर्स्ट नेम, सेकेंड नेम, सब कुछ, ईमेल वगैरह, अपना एड्रेस आपको यहाँ पर देके अपना अकाउंट बना लेना है। तो जल्दी से मैं यहाँ पर ये फिल कर देता हूँ। सो, मैंने सारी डिटेल फिल कर दी है और उसके बाद यहाँ पर आप देखिए येस I agree पे आपको यहाँ पर टिक कर देना है और उसके बाद I am not a robot पे आपको क्लिक करके उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे ही हमने कंटिन्यू पे क्लिक किया, यहाँ पर देखिए कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपका अकाउंट जो है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। यहाँ पर आप देखिए ये आपकी यहाँ पर क्लाइंट आईडी है और ये लॉगिन वाला ईमेल है आपका। यहाँ पर आप देखिए click here to log in into your account, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर लॉगिन करोगे तो यहाँ पर आपको बोला जाएगा कि आपके ईमेल को वेरीफाई करने के लिए अभी आपने जो ईमेल एड्रेस यहाँ पर सेंड किया दिया है, यहाँ पर एक मेल सेंड होता है तो आपको उसे वेरीफाई करना होगा। तो चलिए आप जल्दी से मेल को वेरीफाई कर दीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरह का आपको एक मेल आएगा, तो आपको इस मेल को ओपन करना है और इस वाले लिंक पर क्लिक करके आपको मेल को वेरीफाई कर देना है। तो जैसे ही आप अपना मेल वेरीफाई कर देते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपका जो अकाउंट होगा वो सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद इस तरह का इंटरफियरेंस आपके सामने आएगा, तो आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं जो कि एक वेब होस्टिंग में होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर देखिए वेबसाइट मैनेजर यहाँ पर नज़र आ रहा होगा, सॉरी यहाँ पर देखिए डोमेन मैनेजर है, ये सब सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर देखिए जैकी ऐप इंस्टॉलर है यहाँ पर, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखिए use our app installer and start building your website now. तो आपको यहाँ पर ब्राउज एंड इंस्टॉल ऐप्स पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप वहां पर क्लिक करोगे उसके बाद आपके सामने होस्ट एंड एग्जिस्टिंग डोमेन आएगा। तो हम यहाँ पर से यहाँ पर देखिए क्रिएट ए फ्री यहाँ पर Domain नेम बता बोल रहा है, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना Domain नेम एंटर कर देना है दोस्तों। अभी हमने थोड़ी देर पहले एंटर किया था, तो आप यहाँ पर से एक बार फिर से एंटर कर दीजिए दोस्तों। तो जैसे ही आप यहाँ पर एंटर करते हैं तो देखिए द सब डोमेन, आपका जो डोमेन है वो सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। तो उसके बाद यहाँ पर देखिए बहुत सारे स्क्रिप्ट्स आपके सामने आ जाते हैं। हमें दूसरे स्क्रिप्ट्स नहीं चाहिए, हमें वर्डप्रेस चाहिए, तो हमें यहाँ पर से वर्डप्रेस पर क्लिक कर देना है। और वर्डप्रेस पर क्लिक करने के बाद प्रोसीड टू स्टेप टू।
और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो set up your new WordPress website. यहाँ पर आप देखिए choose a title for your website, तो आपको यहाँ पर से अपने वेबसाइट का टाइटल दे देना है। उसके बाद एडमिन यूज़र नेम है, तो यहाँ पर से आपके एडमिन यूज़र नेम आपको सेट कर देना है। एडमिन पासवर्ड है, पासवर्ड आपको एंटर कर देना है। और ये एडमिन यूज़र नेम और पासवर्ड आपको लॉगिन के टाइम पूछेगा, तो आपको ध्यान ये रखना है कि आपको ये याद रहे। यहाँ पर आपने सारी डिटेल्स एंटर कर दी है और उसके बाद यहाँ पर देखिए इंस्टॉल एप्लीकेशन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो आप जैसे ही इंस्टॉल एप्लीकेशन पर क्लिक करते हो तो आपका जो वर्डप्रेस है अब आपके वेबसाइट पर इंस्टॉल हो रहा है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आपका जो वर्डप्रेस वेबसाइट है वो बन रहा है, रेडी हो रहा है दोस्तों। यहाँ पर देखिए इंस्टॉल ये हो रहा है। थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना पड़ेगा, कुछ 10 से 20 सेकंड यहाँ पर होते हैं। 20 से 30 सेकंड में आपका जो वर्डप्रेस है आपके वेबसाइट पर इंस्टॉल हो जाएगा। जब तक ये इंस्टॉल हो जाए मैं आपको एक बात बोलना चाहूँगा, ये जो वेबसाइट है, ये जो वेब होस्टिंग कंपनी है, ये आपको फ्री में अनलिमिटेड वेब होस्टिंग प्रोवाइड कर रही है दोस्तों। तो ये एक बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर आप देख सकते हो आपका जो वर्डप्रेस है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। तो गाइज आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर मेरे वेबसाइट का यू आर एल आ गया है और यहाँ पर आप देख सकते हो एडमिन यू आर एल, यानी कि एडमिन पैनल का ये यू आर एल है। तो चलिए हम यहाँ पर से अपने वेबसाइट पर क्लिक करके एक बार देखते हैं कि मेरा जो वेबसाइट है अभी जो हमने बनाया वो इंटरनेट पे ऑन, ऑनलाइन हुआ है या नहीं। तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने जो डोमेन नेम सेलेक्ट किया था वो यहाँ पर है, हमारा डोमेन नेम आप यहाँ पर देख सकते हो। सो आप यहाँ पर देख सकते हो जो वेबसाइट है वो सक्सेसफुली लाइव हो चुका है इंटरनेट पर। तो अब इस यूआरएल से आपके वेबसाइट को कोई भी एक्सेस कर सकता है ऑल ओवर the world में। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर हमने एक सक्सेसफुल वर्डप्रेस वेबसाइट बना लिया है। तो अब हम यहाँ पर से अपने वर्डप्रेस के एडमिन पैनल में लॉग इन करके देखते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर से क्लिक कर देता हूं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हम आ गए हैं अपने वर्डप्रेस के एडमिन पैनल में। तो अभी आपने जो एडमिन यूजर नेम रखा था वो आपको देना होगा, या अगर आप चाहो तो यहाँ पर ईमेल एड्रेस से भी आप लॉगिन कर सकते हो। उसके बाद आपने जो भी पासवर्ड सेट किया था वो आपको दे देना है। मैंने पासवर्ड एंटर कर दिया और लॉगिन मैं कर देता हूँ। तो जैसे ही मैंने लॉगिन किया यहाँ पर आप देख सकते हो हम सक्सेसफुली लॉगिन भी कर चुके हैं अपने वेबसाइट के डैशबोर्ड में दोस्तों। तो दोस्तों देखा आपने कि कितना आसान होता है, कितना आसान है अपना एक professional website बनाना। आपको डोमेन मिला है फ्री में, आपको वेब होस्टिंग मिली है बिल्कुल फ्री लाइफ टाइम के लिए। यहाँ पर कोई भी टाइम का पीरियड पीरियड लिमिटेशन नहीं है जिसके बाद आपको रिन्यूअल करना पड़ेगा, जिसके बाद आपको पैसे यहाँ पर पे करने पड़ेंगे। ये लाइफ टाइम फ्री है, लाइफ टाइम आपको फुल एसेस मिलेगी और यहाँ पर कोई फालतू के एड्स वगैरह भी दिखाई नहीं पड़ेंगे, आपको नहीं दिखाए जाएंगे। तो ये एक Absolutely Free website आपका बन चुका है, वो भी professional. तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये आपका यूज़र नेम है, सॉरी यूआरएल है आपके वेबसाइट का, Stay Smart. मतलब मैंने ये डोमेन सेलेक्ट किया था, जो भी आप डोमेन नेम सेलेक्ट करोगे यहाँ पर आपका डोमेन होगा, आपका नेम होगा। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो सी वन डॉट बिज जो कि एक शॉर्ट है और, और फ्री भी है। तो जो भी आपका डोमेन नेम होगा उसके बाद आपको slash W P dash admin अगर आप लिख कर एंटर करते हो तो आप अपने लॉगिन पैनल में एंटर कर सकते हो। यहाँ पर से देखिए मैंने लिखा, यहाँ पर देखिए आप अपने लॉगिन पैनल में आ चुके हो। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बोला था कि मैं आपको बताने वाला हूं एक न्यू मेथड जहां पर आपको एक free website बनाने को मिलेगा, फ्री वेब होस्टिंग आपको मिलेगी, Free Domain name आपको मिलेगा पूरे लाइफ टाइम के लिए। तो मैंने आपको यहां पर बता दिया है, आपके सामने मैंने बहुत आसानी से एक professional website यहां पर बन चुका है। वीडियो में मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया है। अगर आपको कहीं पर भी प्रॉब्लम फेस होती है, यहाँ पर कुछ पूछना हो, दिक्कत हो इससे, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक होगा, तो आप मुझे वहाँ पर डायरेक्ट डीएम करके पूछ सकते हो या इस वीडियो के नीचे कमेंट करके भी आप पूछ सकते हो। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपकी कहीं ना कहीं हेल्प हुई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर सकते हो। चैनल पर पहली बार आए हो, नए हो, तो मेक श्योर के चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैं blogging से रिलेटेड काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियोस आप लोग के लिए लाता रहता हूं। तो चलिए मिलते हैं किसी एक और अगली इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then thanks a lot for watching, bye bye.